हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल gharelu nuskhe asardar upay में आपका स्वागत है। आज की टिप्स में मैं आपको बालों का टूटना झड़ना बंद करके बालों को सिल्की मुलायम बनाने का एक बेहद असरदार नुस्खा बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे के इस्तेमाल से बालों का टूटना झड़ना बिल्कुल ही बंद हो जाएगा, साथ ही बालों की ग्रोथ भी तेज होगी और बाल काले घने मुलायम हो जाएंगे। बालों की सभी समस्याओं से निजात दिलाएगा ये नुस्खा। शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे YouTube channel ghrelu nuskhe asardar upay को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप आगे भी मेरी असरदार वीडियो का लाभ मिलता रहे और बेल आइकन यानी घंटी को जरूर क्लिक करें मेरे नए वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं बाल किन कारणों से टूटते झड़ते हैं। सबसे पहला कारण है अपने बालों पर केमिकल युक्त हेयर डाई, हेयर जेल या हेयर कलरिंग का ज्यादा इस्तेमाल करना। इन सबसे बाल टूटने झड़ने लगते हैं और बालों की जड़ें काफी कमजोर हो जाती हैं। इसके अलावा शरीर में आयरन की कमी से भी बाल टूटने लगते हैं। इसलिए अपने भोजन में आयरन ज्यादा मात्रा में लें। ऐसी चीजें खाएं जिनमें आयरन भरपूर मात्रा में हो। अब मैं बताती हूँ आपको जो सामग्री चाहिए इस नुस्खे को तैयार करने के लिए। आपको चाहिए मेथी के पत्तों का पेस्ट। आपको मेथी का पत्ता लेना है। मेथी का पत्ता अक्सर हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। इससे आपको इस पत्ते को लेकर के आपको पीस करके इसका पेस्ट तैयार कर लेना है। पेस्ट तैयार करने के बाद अब आपको इस मेथी के पेस्ट का इस्तेमाल करना है। मेथी हमारे बालों के लिए बहुत ही ज्यादा लाभदायक होता है। मेथी में भरपूर मात्रा में आयरन होता है। अब इसमें जो दूसरी चीज है वो है दही। अब आपको इसमें दही मिक्स करना है। इस तरह से आपको दही मिक्स करना है। दही आप आधी मात्रा में लेनी है आपको, यानी आपने जितनी मात्रा में मेथी का पेस्ट लिया है उसकी आधी मात्रा में दही लेना है। दही के इस्तेमाल से बालों से डैंड्रफ दूर होता है और बालों को मुलायम और स्मूथ बनाता है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अब आपको अपने बालों की जड़ों में अच्छी तरह से इसे लगाएं, फिर पूरे बालों में लगाएं। अब इसे एक घंटे के लिए छोड़ दें। इसके बाद एक घंटे के बाद आप शैम्पू से धो लें। इसके इस्तेमाल से बालों का टूटना झड़ना बंद होकर के बाल लंबे, घने और मजबूत बनेंगे, साथ ही काले भी हो जाएंगे। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।